दोस्तों, अगर आप भी भारतीय टीम को विश्व की सबसे बेहतरीन टीम मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, दूसरे T20 मुकाबले में भारतीय टीम ने न्यूजीलैंड को सात विकेट से हराकर शानदार तरीके से T20 श्रृंखला को अपने नाम कर लिया और न्यूजीलैंड से T20 विश्व कप में मिली हार का बदला भी पूरा कर लिया। दोस्तों, इस मुकाबले में भारतीय टीम ने जिस तरह का प्रदर्शन करके दिखाया है उसे देखकर तो पूरे विश्व में भारतीय टीम की चर्चा हो रही है और भारतीय टीम की नजरें अब तीसरे और आखिरी T20 मैच को जीतने की ओर हैं, ताकि वो न्यूजीलैंड की टीम को तीन शून्य से हराकर सीरीज को क्लीन स्वीप करके जीत जाएं। और उनकी तैयारी करने के लिए भारतीय टीम ने कोलकाता पहुंचकर फैक्ट्री भी अपनी चालू कर दी है। फैक्ट्री मतलब प्रैक्टिस। और दोस्तों, आपको बता दें कि बहुत ही जबरदस्त प्रैक्टिस की है और आपस में एक इंट्रा स्क्वाड मैच भी खेला जिसमें सभी भारतीय खिलाड़ियों ने खतरनाक प्रदर्शन करके दिखाया। चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं इस पूरे इंट्रा स्क्वाड मैच का हाल कैसा रहा। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारतीय टीम तीसरे T20 मुकाबले में जीत हासिल कर पाएगी या फिर नहीं? इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, तीन T20 मुकाबलों की सीरीज से पहले दो मुकाबले भारतीय टीम ने शानदार प्रदर्शन करके न्यूजीलैंड की टीम को इस सीरीज में धूल चटा दी है। लेकिन भारतीय टीम सिर्फ यहां से संतुष्ट होती हुई नहीं दिख रही है और इसीलिए तीसरे और आखिरी T20 मुकाबले को जीतने के लिए तैयारी करते हुए आपस में ही एक इंट्रा स्क्वाड मुकाबला खेलते हुए नजर आए और जिसमें एक टीम की कप्तानी ROHIT SHARMA संभालते हुए नजर आए तो वहीं दूसरी टीम की कप्तानी RishabhPant ने संभाली। दोस्तों, कप्तान ROHIT SHARMA ने अपनी टीम में खतरनाक बल्लेबाज SuryakumarYadav, ishankishan जैसे बल्लेबाजों को शामिल किया, वहीं भुवनेश्वर कुमार और अक्षर पटेल जैसे गेंदबाजों को टीम में शामिल किया। तो वहीं RishabhPant ने ऋतुराज गायकवाड़ और वेंकटेश अय्यर जैसे ताबड़तोड़ बल्लेबाजों के साथ हर्षल पटेल, रविचंद्रन अश्विन और जैसे गेंदबाजों को टीम में शामिल किया। जिसके बाद RishabhPant ने टॉस जीतकर पहले ROHIT SHARMA को बल्लेबाजी करने का आमंत्रण दिया। उनका यह फैसला बिल्कुल सही साबित हुआ। ROHIT SHARMA की टीम ने बल्लेबाजी करने उतरे खुद कप्तान ROHIT SHARMA और ishankishan हर्षल पटेल की गेंद के आगे फेल होते हुए नजर आए और तीन ओवर में मात्र सात रन ही बना पाए, जिसे देखकर RishabhPant काफी ज्यादा खुश थे। लेकिन तभी कप्तान ROHIT SHARMA ने अपना रूप बदलते हुए चौथे ओवर में दीपक चहर की गेंद पर लगातार चार छक्के जड़ दिए और अपनी फॉर्म में वापस आते हुए टीम के स्कोर को तेजी से बढ़ाने लगे। और वहीं दूसरे ओर से SuryakumarYadav ने भी अब अपने हाथ खोलकर बड़े बड़े शॉट्स लगाने शुरू कर दिए थे, जिसके चलते ROHIT SHARMA की टीम ने दस ओवर में ही चौरासी रन बना लिए थे, जिसमें ROHIT SHARMA ने अर्धशतक लगाते हुए चौवन रन और SuryakumarYadav ने तीस रन का योगदान दिया। हालांकि इसके बाद गेंदबाजी करने आए अश्विन ने लगातार दो गेंदों पर दो विकेट झटक कर ROHIT SHARMA की टीम को बैकफुट पर धकेल दिया और उन्होंने पहली गेंद पर कप्तान ROHIT SHARMA और अगली गेंद पर बल्लेबाजी करने उतरे ishankishan को आउट कर दिया, जिसके चलते ROHIT SHARMA की टीम पंद्रह ओवर में इस मुकाबले में मात्र एक सौ तीस रन ही जुटा पड़ी। और इसके बाद लक्ष्य का पीछा करने उतरे RishabhPant की टीम की ओर से ओपनिंग करने के लिए वेंकटेश अय्यर और ऋतुराज गायकवाड़ मैदान पर उतरे और उन्होंने आते ही धुआंधार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। ROHIT SHARMA की टीम की ओर से पहला ओवर डालने आए भुवनेश्वर कुमार की गेंद पर लगातार चार चौके जड़कर ऋतुराज गायकवाड़ ने अपनी फॉर्म का प्रदर्शन किया और वहीं अगले ओवर में वेंकटेश अय्यर ने तीन बड़े छक्के लगाकर अपनी बल्लेबाजी को प्रदर्शित किया और उनके इस रूप को देखकर यह लगने लगा कि रोहित शर्मा की टीम आराम से ये मुकाबला हार जाएगी, लेकिन तभी वापसी करते हुए भुवनेश्वर कुमार ने छठवें ओवर में वेंकटेश अय्यर को पैंतीस रन के स्कोर पर क्लीन बोल्ड कर दिया और जिसके बाद पंत की टीम का स्कोर छह ओवर में एक विकेट के नुकसान पर पैंसठ रन पहुंच गया था। और आपको बता दें कि अब खुद ऋषभ पंत कप्तान मैदान पर मौजूद थे और कोई खास बल्लेबाजी नहीं कर सके, जिसके चलते रोहित शर्मा की टीम शानदार वापसी करने में कामयाब रही और इसी कारण ऋषभ पंत को दो ओवर में तेईस रन की आवश्यकता थी, जिसे देखकर तो ऐसा लग रहा था कि रोहित शर्मा की टीम आसानी से मुकाबला जीत जाएगी, लेकिन तभी ऋषभ पंत ने अपने खतरनाक फॉर्म में वापस आते हुए अक्षर पटेल की गेंदों पर चार लंबे और गगनचुंबी छक्के जड़कर अपनी टीम को जीत दिला दी। दोस्तों, भारतीय खिलाड़ियों द्वारा आपस में खेले गए इंट्रा स्क्वाड मुकाबले को देखकर तो साफ हो गया है कि भारतीय टीम के बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों बहुत ही शानदार तरीके से खेलते हुए नजर आए हैं, जिसकी वजह से न्यूजीलैंड के गेंदबाजों को तो बचकर ही रहना होगा। और भारतीय गेंदबाज भी अपने टीम के लिए शानदार गेंदबाजी करते हुए दिखाई दिए और ये मुकाबला और भी ज्यादा रोमांचक बन जाएगा। लेकिन दोस्तों, अब आप सभी को क्या लगता है कि क्या इतनी शानदार तैयारियों के बाद भी न्यूजीलैंड की टीम भारतीय टीम को हरा पाएगी या फिर नहीं? इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।